नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SANODIYA 91 पर। मैं हूं आपका दोस्त राजन सनोडिया। देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैंने आपके लिए लेकर आया है Gk के टॉप 20 सवाल जो विभिन्न सरकारी एग्जाम में पूछे गए हैं और आगे भी इनके पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना बनती है। तो आपके 20 में से कितने क्वेश्चन सही होते हैं दोस्तों, लास्ट में कमेंट करके जरूर बताना। आइए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? चार ऑप्शन हैं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। अब याद रखना दोस्तों, प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, संघ शक्ति समिति के जवाहरलाल नेहरू थे, संचालन समिति के डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और प्रांतीय संविधान समिति के सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। ये चारों फैक्ट इंपॉर्टेंट है, चारों लाइन चार क्वेश्चन के बराबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 2। विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय दिवसों से बहुत क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट। मैं आपको चार बता रहा हूं, चारों याद रखना। विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? 8 मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। 8 मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। अब देखिए, विश्व रेड क्रॉस दिवस की बात करते हैं तो 8 मई को, विश्व जनसंख्या दिवस की बात करते हैं तो 11 जुलाई को, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस की बात करते हैं तो 29 जुलाई को और विश्व पर्यावरण दिवस की बात करते हैं तो 5 जून को मनाया जाता है। सिंधु सभ्यता में घोड़े के अवशेष किस स्थान से मिले हैं? तो घोड़े के अवशेष मिले हैं कहाँ से? ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा, सुरकोटदा से। ठीक है, सुरकोटदा से सिंधु सभ्यता में घोड़े के अवशेष मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए, घोड़े के अवशेष मिले हैं सुरकोटदा से, जोते गए खेत का साक्ष्य मिला है कालीबंगन से, नृत्य वाली स्त्री की कांस्य मूर्ति मिली है मोहनजोदड़ो से। और यदि आपसे पूछे कि सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह कौन था तो लोथल था। और अगर आपसे पूछ ले कि उनका मुख्य व्यवसाय क्या था तो कृषि मत याद रखना, व्यापार याद रखना। सिंधु सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय व्यापार था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे? तो शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे? रामदास, तुकाराम, एकनाथ या बैजनाथ। तो रामदास शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिख धर्म का संस्थापक किसे माना जाता है? गुरु नानक, गुरु अर्जुन देव, गुरु तेग बहादुर या गुरु गोविंद सिंह। तो सिख धर्म का संस्थापक माना जाता है गुरु नानक को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाई थी या भारत में जीटी रोड किसने बनवाई थी? तो भारत में ग्रांड ट्रंक रोड बनवाया था शेर शाह ने। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाई थी? शेर शाह ने बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीन ए इलाही धर्म की स्थापना किसने की थी? अकबर ने दीन ए इलाही धर्म की स्थापना की थी। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले, लाला लाजपत राय, महादेव गोविंद रानाडे या सुकरात? महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे Gopal Krishna Gokhale. Option number A इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? 1910 में, 1914 में, 1915 में या 1917 में? तो महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटते हैं 1915 में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कुकी जनजाति किस राज्य में पाई जाती है? अरुणाचल प्रदेश में, मेघालय में, असम में या मणिपुर में? तो कुकी जनजाति मणिपुर राज्य में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है विशाखापट्टनम, कोलकाता, कांडला या मुंबई? तो भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? मुंबई है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में सर्वाधिक बॉक्साइट उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो भारत में सर्वाधिक बॉक्साइट उत्पादन करने वाला राज्य है उड़ीसा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नीलगिरी के पहाड़ी क्षेत्रों में किसकी खेती की जाती है? तो नीलगिरी के पहाड़ी क्षेत्रों में किसकी खेती की जाती है? चाय की, कॉफ़ी की, रबड़ की या इलायची की? तो नीलगिरी के पहाड़ी क्षेत्रों में कॉफ़ी की खेती की जाती है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य कौन सा है? तो भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य है कर्नाटक। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा कर्नाटक। भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य कर्नाटक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लाल बहादुर शास्त्री की समाधि स्थल का नाम क्या है? तो लाल बहादुर शास्त्री की समाधि स्थल का नाम है ऑप्शन नंबर सी विजय घाट। ठीक है, लाल बहादुर शास्त्री की समाधि स्थल का नाम हो जाएगा Vijay Ghat. Option number C इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ट्विटर के संस्थापक हैं Jack Dorsey, Mark Zuckerberg, John McCarthy या लक्ष्मी मित्तल? तो ट्विटर के संस्थापक जैक डोर्सी हैं। मार्क जुकरबर्ग किसके हैं? फेसबुक के हैं। ठीक है, एफ बी फेसबुक के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग और ट्विटर के संस्थापक जैक डोर्सी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पहला जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कब और कहाँ हुआ था? London 2008, Washington DC USA 2008, Paris 2010 या सियोल 2010? तो पहला जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हुआ था वाशिंगटन डीसी यूएसए 2008 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 22 भाषाओं का उल्लेख संविधान की किस अनुसूची में है? पांचवी, आठवीं, दसवीं या ग्यारहवीं? चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसका सही उत्तर हो जाएगा आठवीं अनुसूची। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दल बदल संबंधी विवरण संविधान की किस अनुसूची में है? तो दल बदल संबंधी विवरण संविधान की दसवीं अनुसूची में है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और लास्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको बताना है दोस्तों, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विदेश नीति से संबंधित है? अगर दोस्तों आप डेली मेरा वीडियो देखेंगे तो यकीन करिए आने वाले 10-15 दिन में आपका Gk इतना ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है, अगर आप डेली 20 क्वेश्चन भी पढ़ेंगे, डेली 20 फैक्ट भी आप सीखेंगे तो आपका वनडे एग्जाम में आपको ज़्यादातर क्वेश्चन मेरे वीडियो से ही देखने को मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों, इसका सवाल का जवाब आप मुझे कमेंट करके बताना है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विदेश नीति से संबंधित है? अनुच्छेद 25, 26, 27 या इक्यावन, चार में से एक ऑप्शन आपको सही बताना है। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल में पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you. जय हिंद, जय भारत।